नमस्ते, दीपावली की एक बार फिर से आप सबको शुभकामनाएँ। और दीपावली में मुझे जो लगता है कि एक बड़ा तोहफा इस देश को, Sudhanshu Mani मेरे साथ हैं, माई train 18 स्टोरी ये इनकी किताब है, इसके बारे में, किताब के बारे में भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आजकल आप लोग जो भी सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं वो एक स्टोरी देख रहे होंगे, खूब आ रही है कि एक व्यक्ति था जिसने एक सपना देखा था, तो वो सपना देखने वाला व्यक्ति मेरे बगल में बैठे हैं Sudhanshu Mani. Sudhanshu Mani का दो डिस्क्लेमर, एक तो मेरे क्लास फेलो रहे, उसके बाद ये एस सी आर ए के थ्रू रेलवे ज्वाइन किया इन्होंने। रेलवे की बहुत सी पोस्टिंग करते हुए, मतलब विभिन्न D L W, D R M, Germany में जो जिसको रेलवे अटैचे बोलते हैं या मिनिस्टर बोलते हैं, वो करते हुए फाइनली ये ICF पहुंचे, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री Chennai. जब ये Chennai पहुंचे थे तो बाय चॉइस इन्होंने वो, वो पोस्टिंग ली थी। और वहां पे इनका एक जो सपना था, जो एक किसी भी इंजीनियर का कभी सपना होता है कि कुछ डिलीवर, कुछ क्रिएट करें, और उस क्रिएट करने के चक्कर में मैं सुधांशु से जो पहली सुधांशु आपसे पूछना है कि आपने अपनी इस किताब में बहुत, आप जब किताब पढ़ेंगे तो ये शुरू में आपको लगेगा इंजीनियरिंग की किताब है इसमें, लेकिन आपको फिर लगेगा नहीं, ये उस जद्दोजहद का है जो कोई भी सपना देखने वाला, कोई भी आर्टिस्ट देख सकता है। ये अपने चेयरमैन के पास जाते हैं, chairman railway board, he beg for that, क्योंकि बेगिंग का हिंदी वर्ड भीख हो जाता है, भीख सुनने में अच्छा नहीं लगता है, पर he beg for this project कि आप ये प्रोजेक्ट दे दीजिए। सुधांशु, उसकी थोड़ी कहानी पहले हम लोग वहां से शुरू करें कि ये प्रोजेक्ट आप कैसे लेके आए, मतलब व्हाट, वो जो आपकी जद्दोजहद थी।
जी। तो देखिए, जैसा सरकार में होता है कि अनलेस आपने कोई बड़ी गलती कर दी हो या आपको विक्टिमाइज कर दिया हो, लोग अपनी सीनियरिटी से आगे बढ़ते हैं। कोई मेरिट या डीमेरिट का ऐसा कोई कुछ कोई जगह नहीं होती। तो मेरा नंबर सीनियरिटी से जनरल मैनेजर बनने को आया, तो उस समय तीन पोस्ट खाली थी, उन तीनों में ही एक मुझे मिलनी थी और एक जोन की थी और दो फैक्ट्रीज की थी। तो आमतौर पे सब लोग जोन मांगते हैं because वो आपका बड़ा सा एम्पायर होता है और वो और फैक्ट्री का एक लिमिटेड एम्पायर होता है। चेयरमैन साहब जो उस समय थे, ए के मित्तल साहब, वो ही इज़ नो मोर, उनके पास मैं गया और वो उनके साथ काम कर चुका था मैं। तो जब मैं उनके कमरे में गया तो उनको लगा होगा कि ये ज़रूर साउथ वेस्टर्न जोन मांगने आया है, और मैंने उनसे कहा कि साहब मुझे आप इंटीग्रल कोच फैक्ट्री दे दीजिए। तो I could visibly see that he was happy because उनके लिए एक डिसीजन मेकिंग आसान हो गई। तो उन्होंने कहा अच्छा आ, क्यों? मैंने बताया कि अब अब ढाई साल मेरे दो, प्रिसाइसली दो साल पाँच महीने बाकी हैं और मैं कोशिश करूंगा कि कोई एक मॉडर्न train बनाने की कोशिश करूं, वो बात की बात है, अभी आप वहाँ पोस्ट कर दीजिए। तो वो मान गए।
उसके बाद जब मैं पोस्टिंग होके पहुंचा इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, तो एक मुझे विरासत में एक बड़ी अच्छी टीम मिली। आम तौर पे जो फैक्ट्रीज में या जोन्स में टीम होती है उससे बेहतर team I could see design में और मैन्युफैक्चरिंग में एक एक्साइटमेंट लोगों में था वहाँ पे। और बहुत दिन से एक ही तरह की ट्रेन बनाते हुए एक, एक जिसको कहते हैं आनोई, एक बोर्डम उनके चेहरे पे था। I could see कि इनमें बहुत पोटेंशियल है। अब एज अ लीडर मेरा काम है कि इसको कितना चैनलाइज कर पाऊँ। वो मेरे लिए चैलेंज ये था, मुझे चैलेंज ये कि अच्छे लोग लाएं, वो चैलेंज नहीं था, वो मुझे मिल गया था। तब हम लोग ने मिल के सोचा कि भाई एक मॉडर्न ट्रेन की जिसमें लोकोमोटिव नहीं हो और जैसी विदेशों में बनती हैं और आज नहीं 25-30 सालों से बनती हैं, वैसी एक ट्रेन बनाने की हम लोग कोशिश करें, पूर्णतः स्वदेशी। उस समय ये आत्मनिर्भर भारत नहीं आया था, लेकिन एक मेक इन इंडिया का जोर जरूर चल रहा था। तो वो टीम में अच्छा खासा उनमें एक्साइटमेंट दिखा करने को। उन्होंने कहा सब सब ठीक है, बनेगी, ज़रूर बनेगी, लेकिन आप कितने भी बड़े जीएम होंगे लेकिन आपको मिनिस्ट्री से सैंक्शन लाना पड़ेगा। मैंने कहा ये मेरा काम है, मैं लाऊंगा। तो वो एक फुल हार्डी मेरा एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि वो नेगेटिविटी हर लेवल पे वहाँ पे बोर्ड मेंबर्स में और हर जगह यही बात थी कि भाई ये बना भी नहीं पाएंगे और इंपोर्ट भी नहीं करने देंगे, और ये इतने सालों से बात हो रही है, बन भी नहीं पाएगी और एक शगुफा है ये। तो वो बात आगे बढ़ नहीं पा रही थी। तो एंड में मैं इन वही चेयरमैन साहब थे, उन्हीं के पास फिर गया। मैंने कहा कि साहब आपको क्या लगता है कि हम लोग क्या बना लेंगे? उन्होंने कहा मुझे तो लगता है बना लोगे, लेकिन बाकी बोर्ड मेंबर्स चाहते नहीं हैं कि ये सैंक्शन किया जाए। और मैंने कहा आप चेयरमैन आप हो। और फिर एक झूठ बोला मैं, मैंने कहा कि साहब आप जुलाई 18 में रिटायर हो रहे हो, हम लोग मार्च 17 में हैं, और आपके रिटायरमेंट के पहले हम लोग बना देंगे और आपसे ही इसका लॉन्च कराएंगे। तो वो एक झूठ था, इतनी जल्दी तो नहीं बन सकती थी। फिर मैंने देखा कि अपनी वैनिटी अगर थोड़ी मार दी जाए तो क्या नुकसान है। मैंने कहा कि साहब आप सब लॉजिक मैं बता चुका, चेयरमैन आप हो, अब मैं आपका पैर पकड़ रहा हूँ और तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक आप सैंक्शन नहीं दोगे। तो ये मतलब एक कोई फिगरेटिव चीज़ नहीं है, वो लिटरली मैंने कहा कि साहब अब मैं नहीं जाऊंगा, अब आप ये दीजिए, आप जितनी चाहे उतनी इंपोर्ट करिए, आप चेयरमैन हो, और हमें दो ट्रेन का सैंक्शन दे दीजिए। वो दे दो ट्रेन जो है आप जितने में इंपोर्ट करोगे उससे वन थर्ड दाम में बना के हम लोग दिखा देंगे। और ये सुनने के बाद वो मुस्कुराए और जब तक मैं Chennai पहुंचा दिल्ली से शाम तक, तब तक हमें सैंक्शन लेटर मिल गया था उसका।
जी, मैं Sudhanshu, मैं इसलिए कहूँगा अपने दर्शकों को, मैंने ये नाम जानबूझ के नहीं लिया था शुरू में। वो train आज जो आप देख रहे हैं जिसका नाम Vande Bharat Express है, वो वही train की बात हम लोग कर रहे हैं, my train 18। और train 18 इन्होंने जब, क्योंकि उस प्रोजेक्ट का नाम देना था इसलिए train 18 किया था। लेकिन Sudhanshu, दो चीज़ें मैं क्विकली, एक तो कॉस्ट आपने बहुत कम कर ली, लेकिन जब आप उसको डिलीवर कर लिया आज से 4 साल पहले, why it took about 3-4 years उसको रिप्लिकेट करने का, क्योंकि वो तो एक सस्ती train थी, मॉडर्न train थी, आ, मतलब उसमें सब प्लस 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 ही था, तो उसको 3-4 साल क्यों लगे?
जी देखिए, 2018 के अक्टूबर में ये लॉन्च हुई, टेस्टिंग वगैरह करके ये जनवरी में रेडी हो गई और फरवरी में पहली train लॉन्च हुई थी बनारस से नई दिल्ली। मोदी साहब ने, प्राइम मिनिस्टर ने खुद लॉन्च की थी। उस समय भी मेरे रिटायर, मैं दिसंबर 18 में रिटायर हुआ, उससे पहले ये बातें होने लगी थी कि ये 100 ऐसी train बनाई जाएंगी और हम लोगों ने तैयारी भी शुरू कर दी थी, 100 की नहीं 10 की तो कर ही दी थी और काफ़ी मीडिया में चर्चा था। एक train ही थी ये, लेकिन चूंकि एक लोगों को लगा कि भाई ये भारत की अपनी चीज़ है और एक नई शक्ल की train है, इसमें नई टेक्नोलॉजी है, इसको जितना हम लोग को उम्मीद थी उससे बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा था। अब फरवरी से लेके अगले 3-4 महीने में कई चीज़ें हुई जो नेगेटिविटी बहुत इसमें पैदा हुई। पहले तो देखिए डिपार्टमेंटल जेलेसी की वजह से, कोई किसी डिपार्टमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, रेलवे में ही बहुत लोग को जलन हो गई कि ये काम कैसे हो गया और वो लोग हाथ धो के पीछे पड़े थे कि किसी तरह train को बदनाम कर दिया जाए और उन लोग की काफ़ी चलने भी लगी। अब और बहुत से वर्जन हैं, वो चूंकि मेरे पास कोई प्रूफ है नहीं है तो मैं नहीं बोल सकता। वो अब वो इलेक्शन का भी टाइम था 2019, तो और भी कहानियां थी उसको लेके। अब सच्चाई पूरी तो नहीं मालूम, लेकिन हुआ ये कि train बनना तो दूर, हम लोग, मुझे और मेरी जो मेन कोर टीम थी जिन्होंने दिन रात मेहनत की थी, उनको विजिलेंस की इंक्वायरी उन पे शुरू हो गई। और ये काफ़ी आप भी मानेंगे कि चलिए कोई आप रिकग्निशन नहीं दें, कोई बात नहीं, हम लोग को खुद खुशी थी काम करने की, लेकिन अगर आपको जो काम आपने किया हो उसके ऊपर जिस कोई आपको, जिसको train की कोई समझ भी नहीं है, वो आपसे सवाल पूछे कि आपने ये क्यों किया, आपने वैसे क्यों किया, आपने ऐसे क्यों किया, यहां तक कि ऐसे सवाल थे कि आपने इस कंपनी को क्यों नहीं ऑर्डर दिया, और फिर उसी क्वेश्चनर में था कि आपने इस कंपनी को ऑर्डर क्यों दिया। ये, ये it's a matter of record, इस तरह के सवाल। और अब ये रिंग मरोल शुरू हुई और ये साल भर चली।
और मैं तो रिटायर हो चुका था, तो मेरा कोई ऐसे करियर में नुकसान होने का उस वक्त सवाल नहीं था। हालांकि डराया मुझे लोगों ने था कि कुछ भी हो सकता है, ये भी कहा कि हो सकता है सीबीआई भी इसमें आ जाए, तो एक डर तो लगता है, वो आपने चाहे कोई गलती नहीं की हो, आप रोज का माहौल तो देख ही रहे हैं। लेकिन जो लोग टीम के बड़े काबिल मेंबर टीम जो अभी सर्विस में थे, उनका ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि उनके कईयों के प्रमोशन रुक गए। और अब आज जबकि केस सब ये ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को अभी तक उस नुकसान से नहीं उबर पाए हैं। तो ये जो नेगेटिविटी की कहानी थी, ये करीब दो साल ढाई साल चली। और ये कहना पड़ेगा कि जब से ये प्रेजेंट मिनिस्टर आए हैं अश्विनी वैष्णव जी, तो इनके थ्रस्ट की वजह से ये फिर से काम शुरू हुआ। वरना 2019 की बिगिनिंग से लेके लास्ट ईयर 2021 के मिडिल तक तो ये नहीं के बराबर काम हो रहा था इस पे। वरना 2019 में ही पाँच दस और ट्रेन बन जाती, 2020 में दस बीस बन जाती, कोविड की वजह से शायद कुछ रुकावट आती, लेकिन बहुत ही ट्रेन बन, बहुत बन चुकी होती अब तक।
मैं एक ग्राउंड रियलिटी अपने दर्शकों के साथ वो कर लें। हम लोग शायद इस पे एक शो दो एक डेढ़ साल पहले भी किए थे, इस पे बातचीत किए थे अगर याद हो।
जी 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 जी
आ, मेरे अभी कुछ आईआईटी के कुछ सीनियर लोग, हम लोग कहीं कॉमन जगह थे, वो कहे कि भाई एक Sudhanshu Mani है, he spoke very well on TED talk. अच्छा, वो टेड टॉक आपकी आज से शायद दो साल तीन साल पहले की, कोविड से पहले की तो है ही।
जी तीन, जी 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 जी
अरे हमने कहा तीन साल पहले, तो आज वो वंदे भारत चूंकि दौड़ रही है इसलिए नथिंग सक्सेस लाइट सक्सेस जिसको बोलते हैं।
जी जी
मैं मैं सिर्फ बात ये इस, उससे कहा कि ये जो स्टोरी है उसमें जिस व्यक्ति को और जिस टीम को शायद पद्मश्री या जिसको रिकग्निशन करना चाहिए था, हमारा देश वैसे ही चलता है। मैं लेकिन एंड ऑफ द डे संतोष की बात यह है कि कम से कम इट इज मूविंग. अब ठीक है, नाम किसी का हुआ नहीं हुआ, क्योंकि वो बच्चे की तरह आदमी को प्यार करता है जिस आदमी को, और खास करके जब आपने उसको क्रिएट किया हो तो आपको do you feel today that satisfied that ठीक है नाम हुआ नहीं हुआ जो भी हुआ, लेकिन it is.
जी जी बहुत है। जी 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 ये बहुत अच्छी बात आपने कही कि देखिए ये रिकग्निशन वगैरह एक जगह है और सरकारी रिकग्निशन कैसे मिलता है ये आपको भी पता है, लेकिन जो पब्लिक से रिकग्निशन पहले मिला वो हम मुझे जितनी उम्मीद थी उससे ज़्यादा ही मिला, तो वो पूरा सेटिस्फैक्शन है। और अभी कारण जो भी रहा हो, कारण तो ये है कि प्राइम मिनिस्टर खुद जाके जब बार बार ट्रेन लॉन्च करे, आपने देखा पहले अहमदाबाद में, फिर ऊना ने, अब सुनते हैं मैसूर में भी करेंगे, तो ऑब्वियसली वो चीज़ बहुत न्यूज़ में आएगी। और वो जब इतनी न्यूज़ में आई तो हमारी वो जो टेड टॉक आप बता रहे हैं वो अब तीन साल होने जा रहा है उसको, और ये सब चीज़ें फिर से दौड़ने लगी और तमाम मेरे पास फ़ोन आने लगे और बहुत सी बहुत ही अच्छी अच्छी मैसेजेस हमारे पास मेरे पास आई हैं लोगों से, तो उसका सेटिस्फैक्शन तो ज़रूर है। मैं कोई रिग्रेट मैं नहीं रखना चाहता। इतना लोगों ने इसको सराहा कि वो मुझे लगता है कि हम लोग की सबकी मेहनत जो है वो सफल ही रही।
मैं एक छोटा सा क्वेश्चन इसलिए क्योंकि कुछ लोगों के दिमाग में वो भी है, इसका जो आगे का वो दिखाया जा रहा है ना कि चलते हुए उसका जिसको हम लोग नॉर्मल भाषा में बम्पर कह लीजिए जो कार में, वो टूट जा रहा है।
जी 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 जी।
उसको थोड़ा सा बता दिए कि क्यों टूट जा रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं डिजाइन खराब है, क्या वो है, क्या चीज
देखिए, जब ये train नॉर्मल जिसमें ये वाला फ्रंट नहीं होता, उसमें आगे लोकोमोटिव होता है, उसके आगे बहुत एक स्टर्डी काउ कैचर लगा होता है और वो आमतौर पे कैटल को या तो बाहर फेंक देता है या अगर नीचे भी आए तो बड़ा हल्का फुल्का डैमेज होता है लोकोमोटिव में, और train आमतौर पे फिर वो जो कैरकस है उसको हटा के फिर चल देती है। अब इसमें एरोडायनेमिक परफॉर्मेंस के लिए और एस्थेटिक्स के लिए भी ये, ये समझिए ऐसे नोज है, उसके आगे अगर आप वैसा काउच कैचर एक तो लगाना मुश्किल है, अगर लगा भी दें तो बहुत भद्दा लगेगा। Train हम लोगों ने 160 किलोमीटर के लिए हिसाब से बनाई थी कि इंडिया में आज नहीं कल 160 किलोमीटर के बहुत से ट्रैक आ जाएंगे और उसमें चलेगी ये। 160 किलोमीटर की ट्रैक के लिए फेंसिंग जो है ज़रूरी है।
डेडिकेटेड होगा, वो
और लोग कहते हैं कि इंडिया में फेंसिंग नहीं चलेगी, मैं नहीं मानता इसको। आप लखनऊ से दिल्ली जाते हैं एक्सप्रेसवे पे, मुझे तो एक भी कैटल एक्सप्रेसवे पे नहीं दिखाई देती, इसका मतलब फेंसिंग काम करेगी यहाँ पे। वो काम नहीं हो पाया है अभी तक, वो चल रहा है धीरे धीरे। तो अब आप इसको कम स्पीड वाले ट्रैक पे बिना फेंस ट्रैक पे चला रहे हैं, ये हम लोग को अंदेशा था कि ऐसा होगा, इसलिए इसको डिजाइन ऐसा किया गया है कि आगे जो आप नोज देखते हैं उसका मेटल स्ट्रक्चर स्ट्रांग है, उसके ऊपर एफआरपी की फाइबर की कॉम्पोजिट की कवरिंग है। तो अगर ऐसा कोई हादसा होता है तो ये माना, मतलब ये जान के ऐसा डिजाइन किया गया है कि ये कवरिंग जो है डैमेज हो जाएगी, हाँ, और डैमेज हो जाएगा, स्ट्रक्चर को कुछ नहीं होगा।
एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब कर लेगा उस इंपैक्ट।
अगले दिन या उसी दिन जब डिपो पहुंचेगी train तो उसको बदल दिया जाएगा। तो जी जी
मैं एक बात लेमैन आपसे पूछ रहा, जैसे हेलमेट का भी यही है कि अगर हेलमेट क्रैक हो जाए तो ठीक है, मतलब ये माना जाता है समथिंग लाइक that.
जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल, आप, आप हेलमेट ही समझ लें इसको एक, कि वो हेलमेट को डैमेज हो सकता है लेकिन आपका सिर बच जाएगा।
हाँ जी, सर बच जाएगा।
तो वो जो स्ट्रक्चर है वो अगर train train से लड़ जाए तो वो क्रम्पल करेगा और पैसेंजर्स को क्षति नहीं होगी। लेकिन इसमें गाय भैंस टाइप के कैटल या ह्यूमन बीइंग भी आ जाते हैं ट्रैक पे सुसाइड करने या अदरवाइज, तो उसमें सिर्फ नोज डैमेज होगी और आप नोज को बदल लीजिए। अब चूंकि ये ऐसे ट्रैक पे चल रही है जहां फेंसिंग नहीं है, इसलिए शायद ये देखना ज़रूरी है कि क्या ये जो नोज एफआरपी का है इसको छोटे-छोटे और सेक्शंस में बना दिया जाए जिससे बदलने का काम थोड़ा और आसान हो जाए। लेकिन इसमें कोई डिज़ाइन की गलती नहीं मानूंगा मैं, ये हम लोग को अच्छी तरह पता था। और उस समय हमें ये भी ज़रा भी उम्मीद नहीं थी कि भाई ये आप अभी तो खैर चार चल रही हैं, बात 500 की है, इतनी उम्मीद हम लोग को नहीं थी क्योंकि ये है, चलना तो इसे 160 किलोमीटर के ट्रैक पे है जो कि अभी सालों लगेंगे आने में, तो शायद नंबर भी कुछ ज़्यादा अनाउंस हो गए। इतना आप जगह जगह इसको चलाएंगे जहां पे फेंसिंग नहीं है तो ये केसेस होते रहेंगे और ये नुकसान होता रहेगा।
अब अंत में Sudhanshu एक मिनट आप इसके बारे में, मैं आप सब लोग दर्शक से ये माई train 18 की स्टोरी केवल इस इस ट्रेन को बनाने के साथ साथ सुधांशु का जो ICF का दौर रहा और उसमें बहुत से और एक्सपेरिमेंट इन्होंने किए, बहुत से मैनेजरियल एक्सपेरिमेंट किए हैं, कैसे जो बीच की हायरार्की है उसको हटाने की कोशिश की है, कैसे वहाँ के जो सफाई है उसको कैसे किया, बहुत छोटी छोटी चीज़ें।
जी।
मेरा आप सबसे आग्रह है कि अगर हो सके मंगाइए, सस्ती किताब है ये, कितने की, चार सौ पचहत्तर रुपए की किताब है, मंगाइए, पढ़िए, आपको बहुत सी नई चीज़ें मिलेंगी। Sudhanshu, anything if you want to add on this?
देखिए, ये कहानी जो शुरू में ही और टेड टॉक में भी मैंने कहा, ये कोई मेरी कहानी नहीं है। मेरी कहानी होती तो फिर मैं बहुत शुरू पहले से शुरू करता, और ये सिर्फ मेरे ICF के टेन्योर की कहानी है, उन दो साल पाँच महीनों की, और वहाँ पे वहाँ के स्टाफ के साथ मिलके, टीम के साथ मिलके क्या-क्या हम लोग ने किया और किस तरह ये जो तमाम चीज़ें की, उसका एक एस्पेक्ट ये train 18 डेवलपमेंट भी था। ये पूरी स्टोरी मैंने लिखी, और ये स्टोरी मैंने तब लिखी जब विजिलेंस अपने पूरे जोर पे सवाल जवाब कर रहा था। तब मुझे लगा, कुछ हताश भी हुआ मैं, बाद में मुझे लगा कि ये जो टीम है उसकी तरफ मेरी ड्यूटी है कि ये पूरी चीज़ को मैं उन सबका लीडर होते हुए अगर क्रोनिकल नहीं करूंगा तो शायद ये विजिलेंस ही सब लोगों को याद रह जाएगा और ये जो चीज़ थी ये भूल जाएंगे। एक और इसमें बहुत सी चीज़ें मैंने ली हैं, तो एक छोटी सी चीज़ आपको बता दूं कि अफसरशाही अभी भी बहुत स्ट्रांग है सरकार में, रेलवे में भी है, फ्यूडल कल्चर है। मैं जब नया नया पोस्ट हुआ तो एक ब्रीफकेस मिलता है आपको सरकार की तरफ से, तो वो ब्रीफकेस नया नया मिला, असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियर था मैं, लेके किसी हेडक्वार्टर्स में वहाँ कलकत्ता में पोस्टेड था मैं, वहाँ फैमिली में गया तो उनके गया बड़े शान से मैंने टेबल पे उनके ब्रीफकेस रखा, वो देख रहे थे मेरे वो अफसर जो थे, आ, बोले ये ब्रीफकेस तुम्हें अभी मिला है? मैंने कहा हाँ ये मिला है। साहब बोले कि तुमको उठाना आता है? मैंने कहा क्या सवाल पूछ रहे हैं ये? बोले अच्छा तुम नहीं समझ रहे हो, देखो रेलवे अफसर जो है, हालांकि उनका मतलब सारे अफसरों से था, ये आप देखिए कभी ब्रीफकेस नहीं उठाता, ये उनका जो पीएन होता है वो ब्रीफकेस उठाता है, वो बगल में चलते हैं। अब भाई पीएन आप बैठेंगे, आप मेरे कमरे में आए हो, पीएन आया है आपका साथ में, मुझे मालूम है वो चाय पीने चला गया, अब आपको कहीं जाना होगा तो ब्रीफकेस खुद उठाना पड़ेगा। अब आप जब उठाओगे तो आपसे बड़ा कार्टून कोई नहीं है दुनिया में। मैंने कहा साहब क्यों? बोले कि देखिए आप वो चीज़ कर रहे हैं जिसमें आपको लग रहा है कि इंफ्राडिग है, ये आपकी इज्जत के खिलाफ है, तो आप बड़े सेल्फ कॉन्शियस ढंग से उसको उठा के चलेंगे और आप एकदम कार्टून लगेंगे। मुझे बात इतनी पसंद आई कि मैं लौटा, मैंने वो ब्रीफकेस अपने उस पीएन को दिया कि भाई ये तुम्हारा, और मैंने एक बैग खरीदा अब वो बैग जो है वो, वो अफसर बैग लेके चलते थे, तो वो, वो बैग जो मैंने टांगा वो फिर मैंने अपने अड़तीस साल की सर्विस में आज तक ब्रीफ केस नहीं यूज़ किया, न मेरा बैग मैंने किसी को उठाने दिया।
लेके चलते थे।
मैं कंधे पे लटका था, लटका रहता था, और उससे बड़ा मुझे आराम रहा। तो इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें बहुत मैंने इस किताब में लिखी हैं, जो एक कल्चरल चेंज चाहिए ऑर्गेनाइजेशन में, वो एक ज़रूरी है मेरे ख्याल से, और उम्मीद है कुछ लोगों पे इसमें असर पड़ेगा।
और जीवन शायद ज़्यादा आसान भी हो जाता है। Thank you so much Sudhanshu for joining. और आप सब लोगों से कि इस, इसके अलावा भी आप गूगल करेंगे आपको बहुत स्टोरी सुधांशु की मिलेंगे। Thanks so much.